Hello guys, welcome back to my channel Nancy's delicious food में आपका स्वागत है। I am back with another recipe. So आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ खजूर अंजीर बाइट्स की रेसिपी, जो मस्त मज़ेदार बहुत टेस्टी बनते हैं। सो घर पे हम इजीली, बाहर बहुत महंगी मिठाई मिलती है ये स्वीट, हम घर पे ये इजीली क्विकली बना सकते हैं। ये मैंने अंजीर बाहर से एक किलो मंगवा लिए थे होलसेल की, मतलब जो भी ड्राई फ्रूट की शॉप्स होती हैं, तो फो फोर्टीन हंड्रेड के जी, फोर्टीन फोर्टीन हंड्रेड पर के जी मुझे मिले हैं। सो ये अंजीर मैंने मंगवाए हैं एक किलो, बट मैंने अभी ढाई सौ ग्राम जितने लिए हैं। एंड खजूर मैंने ले ली है एट हंड्रेड ग्राम्स जितनी। सो ये दोनों का मिक्सचर करके हम ये बाइट्स रेडी करेंगे। और इतने ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से कुछ भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे आलमंड्स ले लिए हैं, कैश्यूज़ ले लिए हैं, मिक्स करके उनको कट कर दिया है, पिस्ताचियो ले लिए हैं, फिर और वॉलनट्स ले लिए हैं। और मैं पहले मैं कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा घी डाल के फिर उसको ड्राई फ्रूट को मैं रोस्ट कर रही हूँ। स्पेशली बादाम एंड काजू को, दो चीज़ों को मैंने रोस्ट कर दिया है। अखरोट को एंड पिस्ता को मैंने रोस्ट नहीं किया है। अभी दो स्पून्स जितना मैंने घी इसमें डाल दिया कढ़ाई में। फिर उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है अंजीर के जो पीसेस करके रखे हैं वो, एंड जो खजूर के छोटे छोटे पीसेस करके रखे हैं, सीड्स निकाल के एकदम सीड्स रिमूव करके, तो वो मैंने दोनों चीज़ों को कर दिया है मिक्स। अब बहुत सा, बहुत सारे लोग इसको मैं, मैं उसमें मिक्सी में, मिक्सर में, मिक्सर जार में मिक्स कर, मिक्सी में चला देते हैं, क्रश कर देते हैं, तो वो टेस्ट नहीं आता और बहुत सारे दिन हम रख नहीं सकते। ये ये इजीली हम रख सकते हैं। इसको भून भून के मैंने बनाया है, इसको बीस, बीस से पच्चीस मिनट मैंने भूना है। ये पाव भाजी का जो मैशर आता है उससे मैं बीच बीच में, बीच बीच में मैंने मैश करती रही हूँ, क्योंकि ये सारे टुकड़े टुकड़े जो होते हैं एकदम मैश होने चाहिए, तो ही हमारी स्वीट एकदम परफेक्ट बनेगी। ये देखिए बीच बीच में इसको ऐसे मैश करते रहें। ये आपके पास नहीं है तो जो दाल, दाल हम जिससे क्रश करते हैं तो वो दाल वाला भी हम यूज़ कर सकते हैं। वुडन विस्कर जो होता है हमारे घर में दाल का, तो वुडन विस्कर भी हम यूज़ कर सकते हैं। सो पाव भाजी का नहीं है तो देखिए मैं इसको एकदम मैश मैश किया है। एक भी मतलब थोड़ा भी दाना भी अब पूरा नहीं होना चाहिए। इसको इजीली हम मैश कर देंगे। ये बाहर तो बहुत, मैं शॉप्स में तो स्वीट की बहुत महंगी मिठाई मिलती है, सो ये हम घर पे बहुत कम दाम में हम इसको बना के प्रिपेयर करके खा सकते हैं घर पे ही। और किसी को हमें देनी भी है बाहर भी, सो हम घर पे ही इजीली बना के बाहर जैसी एकदम स्वीट, परफेक्ट स्वीट बना सकते हैं घर पे ही। ये देखिए मैंने घी बीच बीच में जैसे चिपकता है कढ़ाई पे ये खजूर, तो उसको बीच बीच में वन वन स्पून मैंने घी ऐड किया है। सारा टोटल लास्ट तक मिला के मैंने उसमें सिक्स सिक्स स्पून्स जितना, इसमें इतना ही सिक्स स्पून जितना ही मैंने ऐड किया है, उससे ज़्यादा मैंने इसमें मिक्स नहीं किया है। देखिए लास्ट तक मैं इसको ऐसे मैश मैश करती रही हूँ। फिर एकदम देखिए एकदम मतलब मिक्स हो जाए उसके बाद ही इसको इसमें हम ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। पहले हम ऐड नहीं कर सकते। देखिए हमारा मिक्सचर बनके एकदम रेडी हो गया है। थोड़ा सा मैंने घी बीच में भी ऐड किया था, मतलब टोटल सिक्स स्पून जितना, देखिए मैंने अभी भी लास्ट में भी टोटल सिक्स स्पून जितना मैंने ऐड किया है। सारे जो ड्राई फ्रूट्स मैंने कट करके रखे थे, वॉलनट्स, आलमंड्स एंड केश्यू, तो सारे ड्राई फ्रूट मैंने इसमें मिक्स कर दिए हैं। फिर खसखस एंड पिस्ताचियो हम लास्ट में ऊपर से ऐड करेंगे, अभी इसमें मैंने नहीं डाले हैं। सो ये मैंने एक चौकी ले ली है जो स्वीट वालों के पास होती है, सो मैंने भी ख़रीद ली है। घर पे कुछ भी स्वीट्स मैं बनाती हूँ घर पे तो मैं यूज़ करती हूँ, उसमें मैंने सारा ये बैटर मिक्सचर हमारा डाल दिया है। ऊपर से मैं पिस्ता से पिस्ता की कतरन से इसको डेकोरेट करूँगी। एंड बहुत सारी मैंने इसे ऊपर से खसखस डाली है, तो इसका इतना टेस्ट बहुत मस्त आता है, इतना बहुत टेस्टी टेस्टी लगती है ये स्वीट। सो घर पे ज़रूर से ट्राई करना। एंड प्लीज़ देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते, लाइक नहीं करते, एंड अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले। एंड स्किप स्किप करके ना देखे, पूरा एंड तक देखिए एकदम। ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद मैंने इसके पीसेस करके कट करके मैंने इसको सर्व किया है। सो ज़रूर से ये रेसिपी मेरी अपने घर पे ट्राई करें एंड मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए फिर डब्बे में भर के हम इसको स्टोर करके रख सकते हैं। So subscribe to my channel.